हाई गाईज वेलकम बेक टो मैं चानल रिचेश मेरा व्लोग्स और मैं हूँ रिच्चा तो आज आप देख सकते हो कि मैं हूँ छट पे तो आज मैं अपने व्लोग के स्टार्टिंग कर रही हूँ छट से क्यूंकि आज सुबर से ही बादल छाया हुआ था मिंस बदली आई जब थोड़ी थोड़ी से धूप निकलने लगी तो फिर मैं चट पर चली गई थी मैंने सोचा कि मैं पेडों पर पानी डाल देती हूँ और जब मैंने नीचे पानी डाला तो आपको जो बच्ची दिख रही है न वो नीचे में रहती है आपने उसे देखा हुआ है तो पर गेट के पस खड़ी वही है आप देख सकते हो उसका नाम है नित्या हमेशा मैं उपर से ही बात करते हूँ नित्या से तो आप देख सकते हूँ नित्या हमेशा उपर ही देखते रहती है जैसे ही वह बहान निकलती है पेड़ भी थोड़े थोड़े लगने इस्तार्ट ह तो मैंने सारे पौधे पर पानी डाल दिया है धनिया की ग्रोथ बस थोड़ी सी जल्दी हो रही है बाकी तो आप देख सकते हो कि बहुत छोटे छोटे से ही पेड़ है I think टमाटर और मिर्ची के भी पेड़ जल्दी लग रहे हैं मुझे लगता है कि बिंडी और बैंगन का प सबी देखने को मिल जाएंगे मैं जादा धूप में रहना पसंद नहीं करती बट आज की धूप मुझे इतनी जादा अच्छी लग रही थी ऐसा लग रहा था कि मैं पूरे टाइम च्छत में ही रहूं नीचे जाने का बिलकुल मन ही नहीं कर रहा था मैं धूप में जरूर भी लेट होता है बट आज मैंने जल्दी जल्दी से काम अपने खतम करके मैं जल्दी से ही नहा चुकी थी इसलिए मैं बहुती अराम से धूप का मजा ले रही थी छट पे तो यहाँ पर मैं खाने में बनाने वाली हूं सिम्ला मेच और टमाटर की चट्नी जो की बहुती ज झाल टमाटर की बहुती जल्दी झाल झाल तो हमारी सिम्ला मेच और टमाटे की चटनी हो चुकी है रेड़ी और आप देख सकते हो कि कितनी जादा अच्छी लग रही है अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज दू लाइक, कमें, शेयर और सब्सक्राइब तो मैं यूटूब चैनल विच इस रिचे मेरा व्लोग्स, बाइ गाइस!